मृदा निर्माणकारी प्रकियाएं कहलाती हैं। अपवहन, इलुवियेसन, जिससे जैविक एवं खनिज पदार्थों का निचले संस्तर में गमन होता है। विनिक्षेपण, इल्युवियेसन, जिससे खनिज, ह्यूमस एवं अन्य पदार्थों का निक्षेपण होता है। निक्षालन, लीचिंग, वर्षाजलीय विलायक द्वारा घुलनशील पादप पोषक पदार्थों उदाहरणार्थ कैल्सियम एवं अन्य भस्मों का रिसकर निचले संस्तरों तरफ गमन। केलेशन, जैवरासायनिक प्रक्रिया जिससे सूक्ष्म पोषक धातु आयनों मैग्नीशियम, मैंगनीज, जस्ता, तांबा, लोहा बड़े कार्बनिक अणु जैसे अमीनो एसिड, साइट्रिक एसिड, ग्लूकोहेप्टानेटस में जुड़ाव होता है, जिनसे चक्रीय संकुल आयन का निर्माण होता है। लेटराइजेसन- अनुर्वर मृदा निर्माणकारी प्रकिया जो उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्णकटिबंधीय गर्म आर्द्र जलवायु में वर्षाजल के पोषक तत्वों को घुलने से संपन्न होती है। कैल्सियम, फास्फोरस, पोटाश, नाइट्रोजन आदि के अपवहन तथा निक्षालन से मृदा केवल एल्यूमिनियम एवं लौह तत्वों से विभूषित अम्लीय पी एच की हो जाती है, जो क्षारीय आयनों के अनुपस्थिति से जनित होता है। पोडजोलाइजेसन यह उच्च अक्षांशों में उच्च भूमि में सामान्य निक्षालन के अवरोधित ठंडे आर्द्र जलवायु में मध्यम वर्षा या फिर बर्फीले मृदा में लागू होता है। निम्न विघटित शंकुधारी वनस्पति जैविक पदार्थ अम्लीय विलेयता द्वारा एल्यूमिनियम एवं लौह तत्वों का निचले संस्तरों में अन्य घुलनशील पदार्थों के साथ गमन कराते हैं। इसके परिणामस्वरूप सिलिकाजन्य मृदा व्याप्त होता है। कैल्सिफिकेशन शुष्क आर्द्र जलवायु में वाष्पोत्सर्जन यदि वर्षा से तुलनात्मक रूप से अधिक है तो कैल्शियम कार्बोनेट का जमाव केशिकत्व प्रक्रिया से संपन्न होता है। सैलिनाइजेशन, यह भी कैल्सिफिकेशन की तरह है, परंतु लवण जमाव सतह के पास होता है। ग्लेजेसन, इसमें ठंडे निम्न प्रवाही परिदृश्य में आधार संस्तरों पर ग्ले मृदा सतहों का निर्माण जलजमाव के वातावरण में ऑक्सीजन की कमी से संपन्न होता है। अवकरण से धूसर नीले लौह यौगिक व्याप्त होते हैं।